हाय गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ चने दाल का तड़का, जिसको मैंने कुकर में बनाया है। सबसे पहले मैंने कुकर को गर्म कर लिया है गैस पे। उसके बाद मैं उसमें ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल भी मेरे गर्म हो चुके हैं। अब इसमें मैं आधे चम्मच जीरा डाल रही हूँ। फिर मैं इसमें दो छोटी इलायची और दो तेज़पत्ता डाल रही हूँ। अब इसमें मैं एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ और डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। फिर मैं इसमें बारीक कटी हुई एक कटोरी प्याज को ऐड कर दूँगी। अब इसमें मैं मसालों को ऐड कर रही हूँ। सबसे पहले मैंने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधे चम्मच हल्दी पाउडर और आधे चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया। इस सबको अच्छे से मिला लेना है। फिर इसमें मैं एक कटोरी बारीक कटी हुई टमाटर डाल देंगे। फिर अपने क्वांटिटी के हिसाब से मैंने एक चम्मच इसमें नमक डाला है और थोड़ी सी मैं पानी डाल दूँगी, जिससे कि जो मेरा मसाला है वो अंदर तले में चिपके नहीं और अच्छे से पक जाए। देखिए अब ये अच्छे से पक चुका है, तेल भी ऊपर आने लगे हैं। अब इसमें मैंने जो रात को भिगो के रखा था चने का दाल, उसको मिला दूँगी। ऐसे पाँच मिनट तक इसको मसाले में भूनने से इसका जो फ्लेवर होता है चने के दाल में बहुत ही अच्छा आता है। लगातार पाँच मिनट तक ऐसे भूनते रहिए। फिर इसमें मैं अपने दाल के हिसाब से मैं इसमें पानी डाल दूँगी। अब उतना मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ जितने में मेरा दाल पक जाए, क्योंकि इसको ज़्यादा गाढ़ा और ज़्यादा पतला भी नहीं बनाना है। अब इसमें मैं एक चम्मच कसूरी मेथी डालूँगी और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालूँगी, जिससे कि इस दोनों से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब इसको मिलाकर मैं कुकर को बंद कर दूँगी। चलिए अब कुकर में सीटी आ चुके हैं। देखिए जो मेरा दाल है वो बहुत ही अच्छे से पक चुका है। अब इसमें मैंने तड़के के लिए एक चम्मच घी में आधी चम्मच जीरा और दो खड़ा मिर्च पका लिया है। अब इसको ऊपर से डाल देंगे और बारीक कटी हुई धनिया से इसको सर्व कर देंगे। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट।